रिसेंटली ही बाबा रामदेब बेहोस होते होते बचे हैं जब एक कानपूर के लोंडे ने उनसे ऐसा पुछ लिया कि का हो मरदे पतंजली के खाईनी का या लॉंच करबा हो तो हे गाईस वेलकम टू माई चैनल एक बिहारी की तपस्चा से खुश होकर भगवान ने उसको अमरित दिया मगर वो अमरित नहीं पी रहा तो भगवान ने उससे पूछा कि वच्छ अमरित क्यू नहीं पी तो पता है बिहारी ने क्या जवाब दिया भगवान अभी अभी अच्छा खाने वालों में उच्छ संस्कार पाए जाते हैं वह भड़े ही मौन और शांत होते हैं थुक करके वल तभी जवाब देते हैं जब बोलने की कीमत गुटके से जादा होती है वरना हूं हां हां मैं आंसर दे देते हैं वो लोग कानपूर की एक बहुत ही फेमस लव स्टोरी है लड़का बोलता है ए सुनीता हम कैश्य माल ले कि तुम हमचे कितना प्यार कटी हो सुनीता ने जवाब दिया कि तुमको याद है दुई साल पहले तुम अपने जी के साथ हमरे घर आये थे और हमारे घर के आंगन में थूके रहे तो लड़का बोलता हां तो हां तो आज तक हम उजगा को गोवर से नहीं नहीं प्ले रहे का ऐसे तुम्हारे प्यार के निसानी ना मिट जाए भारत में इतने तिजस्वी लोग पाए जाते हैं मतलब पड़ोस की पटाई नहीं जाती है और अभी तो रुको क्लाइमाक्स अभी बाकी है मेरा खुद का दोस्त वैसे तो अखंड सिंगल मगर रिलेशन्शिप में आया तो किसके साथ किसी अधर इस्टेट वाले लडगी के साथ मतलब आज तक मिला नहीं आज तक देखा नहीं मैंने बोलता है नहीं भाई देख इंस्टागराम पे उसकी फोटो है मैंने बोलता है भाई प्यार एशब नहीं देखता थीक है जाने दे मगर ध्यान रखना फिर बोलता भाई हम अगले हफते मिलने वाले हैं मैं जा रहा हूं उसके स्टेट उससे मिलने हम वीडियो भी बनाएंगे उसने प्रॉमिस किया है यहीं नहीं अभी और सुनिए फाइनली वह दिन आ भाई प्यार अंधा होता है मगर इतना अंधा फतना 200 किलो की बेबी और तु साले 500 क्राम का तो बोलता है भाई तु सही बोलता था ओनलाइन रिलेशन्शिप में आने से पहले मुझे सोचना चाहे था मेरे वहला साले चिल्ला-चिल्ला के अरोप सोनी बोलता है साफदान इ एक और प्रॉब्लम है मुझे बोल साले क्या प्रॉब्लम है चल बोल आप तु बोलता है भाई मैंने आज साम को बेबी को प्रॉमिस किया है कि मैं उसे गोद में उठा के पूरा गाडन गुमाऊंगा इक तो तेरी बेबी उठाई नहीं जा सकती अगर तूने बेबी को है उसको उठाने में जे सी बी चुरा के लिए जा बदा के लिए जा उठा के लिए जा यार इमोशन ओ टैमिट ये तो माउंटें डूपी के डारेक्ट छलांग मार दिया रितिक रोशन भाई साब बोलते हैं कल रात मैं रोया था और ये बात सिर्फ मेरी मा जानती है क्योंकि कूटा भी उससे ने था और दूसरी बान को याद आए कि उनकी चुरुई चुट गई है बाई तो फिर से आके कूटा मेरे को लतिया खाते टाइम लड़का कितना भी कुशिस कर ले अपनी मम्मी को समझाने का मम्मी रहन दो समझ जाओ मैंने नहीं किया कुछ मम्मी नहीं समझेगी भाई उल्टा रियक्शन होता है उपड़ से आज साब दोस्त ऐसे होने चाहिए जब आग लगे तो फैर बिगड बन जाए और जब गान फटे तो टेलर बन जाए प्यार से चो मिल गम लेन